नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Creativezone में। तो आज मैं फिर से आपके लिए सिंधी का एक नया डिज़ाइन लाई हूँ जो दिखने में बहुत ही खूबसूरत है और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक कर दीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे दबा दें। अगर आपको मेरे वीडियो के बारे में कोई भी राय हो या कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए मैं अब अपने वीडियो की शुरुआत करती हूँ।
आज के डिज़ाइन का ग्राफ कुछ इस प्रकार से है। इसे मैं अपने कपड़े पर छाप लूँगी। तो इस डिज़ाइन को मैंने अपने कपड़े पर छाप लिया है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे इस तरह से कॉर्नर है। तो मैं अपने डिज़ाइन की शुरुआत यहाँ से करूँगी। देखिए इस तरह से जो मेरा लाइन है, देखिए इससे थोड़ा सा आगे, देखिए इस तरह से मैंने अपने सुई को निकाल लिया है। और देखिए मेरा ये लाइन अब यहाँ पे आ रहा है। तो जब हम यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हल्का सा इस तरह से कपड़ा पकड़ेंगे और इसके बाद देखिए मेरा ये डिज़ाइन अब यहाँ पे आ रहा है। तो जब ये मेरा डिज़ाइन यहाँ पे आ रहा है तो हम यहाँ पे इस तरह से आएंगे और देखिए यहाँ भी इस तरह से हल्का सा कपड़ा पकड़ते हुए अब देखिए मेरा ये डिज़ाइन अब यहाँ आ रहा है। तो जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो हमें अपने सुई को इसके नीचे से इस तरह से देखिए लेके आना है और फिर अब हम यहाँ आएंगे क्योंकि मेरा ये डिज़ाइन अब यहाँ आ रहा है। तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए हल्का सा कपड़ा पकड़ना है और इसके बाद मेरा ये डिज़ाइन अब यहाँ से यहाँ आ रहा है। तो देखिए इस तरह से हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो हम अपने सुई को इसके देखिए इस तरह से इसके नीचे से लेकर आना है और फिर अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए हल्का सा कपड़ा पकड़ना है। और यहाँ भी इसी तरह से देखिए हमें अपने सुई को इसके ऊपर से लेते हुए अब यहाँ से यहाँ आना है और फिर इस तरह से यहाँ से हम देखिए मेरा ग्राफ अब यहाँ से यहाँ आ रहा है। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे भी इसी तरह से हमें हल्का सा कपड़ा पकड़ना है और इसके बाद अब यहाँ से हमें इसके नीचे से देखिए हमें इस धागे के नीचे से अपने सुई को लेकर आना है। आपको इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। देखिए जैसे मेरा यहाँ धागा ऊपर है तो यहाँ भी ऊपर होना चाहिए क्योंकि बीच में एक लाइन अभी आना बाकी है। तो इसलिए इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब यहाँ ऊपर हो तो यहाँ भी ऊपर हो। देखिए यहाँ पे ये नीचे है तो यहाँ भी नीचे है। तो इस तरह से देखिए अब हम यहाँ पे आएंगे।
और जब हम यहाँ से आएंगे तो हमें अपने धागे को देखिए इस तरह से इस धागे के नीचे से लेकर आना है और फिर यहाँ से अब हम यहाँ आएंगे और फिर यहाँ से हमें यहाँ आना है। जैसे जैसे मेरा ग्राफ जा रहा, अब देखिए मेरा ग्राफ अब यहाँ से इस तरह से यहाँ आ रहा है। तो अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे। तो जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो हम इस तरह से इसके नीचे से आएंगे, देखिए, और फिर यहाँ आएंगे, क्योंकि मेरा ग्राफ यहाँ भी इसी तरह से हमें अपने धागे को निकाल लेना है। और फिर अब देखिए मेरा ग्राफ अब यहाँ से यहाँ आ रहा है, लेकिन जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो हमें अपने सुई को इसके नीचे से होते हुए देखिए, इसके नीचे से होते हुए इसके ऊपर से आना। देखिए यहाँ पर नीचे, यहाँ पे ऊपर, क्योंकि मेरा ये धागा यहाँ पे ऊपर है तो यहाँ नीचे होना चाहिए, तो इसीलिए यहाँ नीचे होते इसके इसके ऊपर से आएंगे और फिर अब हम यहाँ पे आएंगे, देखिए इस तरह से। तो जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो देखिए मेरा धागा अब यहाँ से यहाँ आएगा। तो जब हम यहाँ से आएंगे तो इस तरह से इसके नीचे से आएंगे और फिर यहाँ से यहाँ आएंगे, देखिए इस तरह से। और फिर अब हम यहाँ पे आएंगे और फिर देखिए मेरा धागा भी यहाँ से यहाँ आ रहा है, देखिए इस तरह से यहाँ पे आ रहा है। तो जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे, क्योंकि मेरा ग्राफ अब यहाँ आ रहा है, तो हमें इस तरह से इसके नीचे से आना है और फिर यहाँ पे आएंगे। तो यहाँ भी इसी तरह से हमें हल्का सा कपड़ा पकड़ना है और हल्का सा कपड़ा पकड़ते हुए हमें अभी अपने सुई को इसके नीचे से लेकर आना है। और फिर यहाँ पे इसी तरह से जैसे मैंने यहाँ पे बनाया था, इसी तरह से हमें यहाँ बना लेना है। देखिए अब मेरा ग्राफ यहाँ आ रहा है तो हम यहाँ आएंगे और जब हम यहाँ से आगे जाएंगे तो इस तरह से हमें अपने सुई को इस धागे के नीचे से लेकर आना है और फिर यहाँ आएंगे। यहाँ भी इसी तरह से इसके नीचे से आना है। फिर देखिए यहाँ आएंगे। तो जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो देखिए इसी तरह से इसके नीचे से आना है और फिर अब हम यहाँ आ जाएंगे। जैसे जैसे आपका ग्राफ जा रहा है आपको वैसे वैसे जाना है और फिर इसी तरह से एक बार ऊपर एक बार नीचे करना है।
लेकिन कब ऊपर और कब नीचे आपको करना, अगर ना समझ में आए तो फिर से एक बार मैं बता दे रही हूँ। जैसे मेरा अभी हम यहाँ से ऊपर आए तो यहाँ से भी इसी तरह से हमें ऊपर आना है। तो अगर हम देखिए ऊपर से आते हैं तो ये अल्टरनेट हो जाता है। देखिए यहाँ मेरा धागा नीचे है तो यहाँ मेरा ऊपर हो जाता है। तो हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना, अगर मेरा धागा यहाँ नीचे है तो यहाँ ऊपर होना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए जैसे हम यहाँ ऊपर से आ रहे हैं तो मेरा ये धागा ऊपर होता है, ये नीचे हो रहा है। फिर देखिए मेरा ये ग्राफ यहाँ आ रहा है तो यहाँ भी इसी तरह से हमें हल्का सा कपड़ा पकड़ लेना है। और देखिए यहाँ से भी हमें इस तरह से ऊपर से जाना है, क्योंकि अब मेरा ये धागा जो यहाँ वाला है ये नीचे है तो इसे हमें ऊपर से जाना है। तो अगर हम यहाँ ऊपर से आएंगे तो हमें यहाँ पे नीचे से जाना है। क्यों? क्योंकि यहाँ भी ये मेरा धागा ऊपर है और यहाँ भी धागा ये ऊपर है जो इस लाइन से जा रहा है। तो इस तरह से हमें अपने सुई को इस धागे के नीचे से लेकर आना है। फिर यहाँ आ रहा है मेरा ये ग्राफ, तब हम यहाँ आ रहे हैं। और जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो हमें इस तरह से अपने सुई को इसके नीचे से होते हुए इसके ऊपर से लेके आना है और बस इसी स्टेप को फॉलो करते हुए हमें यहाँ तक बना लेना है। फिर मैं आपको आगे बताऊंगी कि हमें आगे क्या करना है। देखिए तो मैंने इसी तरह से यहाँ तक बना लिया है। अब मैंने अपने सुई को देखिए इस धागे के नीचे से लेते हुए यहाँ पे ठीक इसके सामने इस तरह से हम अपने सुई को नीचे कर लेंगे। और देखिए ये पहला जो स्टेप था इसे बनने के बाद ये इस तरह से लगता है। अब देखिए इस तरह से हमें बीच-बीच में स्क्वायर स्क्वायर बना हुआ है। तो अब हम अपने सुई को यहाँ पे निकालेंगे। देखिए इस तरह से यहाँ पे निकालते हुए देखिए मेरा ये ग्राफ अब यहाँ से यहाँ आ रहा है। तो जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो हमें अपने सुई को इस तरह से इसके नीचे से लेके आना है। क्यों लेके आना है? क्योंकि देखिए मेरा धागा यहाँ भी ऊपर है और यहाँ भी ऊपर है। तो हमें अब अपने धागे को इस तरह से इसके नीचे से लेकर आना है। और फिर यहाँ से देखिए अब हम यहाँ पे आएंगे, देखिए इस तरह से। और जब हम यहाँ से, अब मेरा ये धागा यहाँ से यहाँ आएगा, तो जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे देखिए इस तरह से, तो फिर हम यहाँ से यहाँ आएंगे। तो जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो इस तरह से हम अपने सुई को इसके ऊपर से लेते हुए देखिए यहाँ भी, देखिए यहाँ भी इस तरह से ऊपर से आना है। और फिर यहाँ से हमें हल्का सा कपड़ा पकड़ते हुए यहाँ पे इसके नीचे से होते हुए देखिए, यहाँ पे देखिए यहाँ दो धागा है, तो यहाँ इसके नीचे से होते हुए और इसके ऊपर से होते हुए और इसके नीचे से देखिए इस तरह से इसके नीचे से होते हुए हम अपने सुई को यहाँ पे ठीक इसके सामने देखिए, ठीक इसके सामने निकाल लेंगे। और इसके बाद अब हम यहाँ पे आएंगे, ये जो वाला ये है, तो यहाँ भी इसी तरह से जो मेरा ग्राफ है इसे ठीक अपने सुई को थोड़ा सा आगे निकाल लेना है और यहाँ पे इस तरह से इसके ऊपर से होते हुए देखिए यहाँ पे इसके ऊपर से होते हुए हमें यहाँ पे आना है। तो यहाँ भी इसी तरह से देखिए इसके ऊपर से होते हुए हमें इसके नीचे से आना है, क्योंकि यहाँ भी मेरा धागा ऊपर है और यहाँ भी ऊपर है। जब इस तरह से दोनों जगह ऊपर हो तो हमें अपने सुई को इसके नीचे से लेकर आना है। सेम बस स्क्वायर का शेप में बस हमें इसी तरह से देखिए, और फिर यहाँ से इस तरह से हमें इसके ऊपर से आना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से इसके नीचे से होते हुए हमें इसके ऊपर से होते हुए फिर यहाँ पे इसके नीचे से आना है। और फिर हम यहाँ पे इस तरह से देखिए हल्का सा कपड़ा पकड़ते हुए अब हमें यहाँ पे इसके नीचे से होते हुए इसके ऊपर से आना है। देखिए यहाँ पे इसके ऊपर से और फिर इसके नीचे से होते हुए हमें इसके ऊपर से इस तरह से देखिए अपने सुई को ठीक यहाँ पे जो ये मेरा लाइन था इसके आगे इस तरह से नीचे कर लेना है। देखिए इस तरह से। और फिर ये जो मेरा स्क्वायर है तो अब हम यहाँ पे आएंगे। तो देखिए इस तरह से जो मेरा लाइन है इसके ठीक थोड़ा सा आगे मैंने अपने सुई को निकाल लिया। अब देखिए मेरा यहाँ पे ये जो धागा है यहाँ भी नीचे है और यहाँ भी नीचे। जब इस तरह से हो तो हमें यहाँ पे इसके ऊपर से इस तरह से अपने सुई को निकाल लेना है। देखिए इसके ऊपर से आएंगे और फिर यहाँ से यहाँ आएंगे। तो जब हम यहाँ से यहाँ आएंगे तो देखिए हमें इस तरह से अपने सुई को इसके नीचे से लेकर आना है और फिर अब हम यहाँ आएंगे। यहाँ भी इसी तरह से हम अपने सुई को इसके नीचे से लेकर आएंगे और फिर अब हम यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ भी इसी तरह से हम अपने सुई को इसके नीचे से होते हुए देखिए इसके नीचे से होते हुए अब हमें यहाँ पे इसके नीचे से आना है। देखिए क्योंकि यहाँ भी ऊपर है यहाँ भी ऊपर है, तो हम यहाँ पे इसके नीचे से आएंगे और इस तरह से देखिए इसके ऊपर से होते हुए देखिए हमें अपने सुई को यहाँ पे ठीक इस ग्राफ के आगे थोड़ा सा और इसके सामने इस तरह से हम अपने सुई को निकाल लेंगे।
तो यानी यहाँ पे इस जो हम मैं ये डिज़ाइन बता रही हूँ, इसमें बस इसी बात का ध्यान देना है कि जब आपका दोनों जैसे देखिए यहाँ पे भी ऊपर है तो यहाँ भी ऊपर है, तो जब ये धागा जाएगा तो यहाँ पे नीचे और यहाँ पे देखिए यहाँ नीचे है तो यहाँ नीचे है, तो इसके ऊपर से आएगा। बस इसी बात का ध्यान देते हुए जो मेरा ये सब स्क्वायर है हम इसी तरह से इसे बना लेंगे। देखिए मैंने इसी तरह से इन सबको बना लिया। अब मेरा ये लास्ट बचा हुआ तो मैंने अपने सुई को देखिए इस तरह से यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से ग्राफ से थोड़ा सा आगे मैंने अपने सुई को यहाँ पे देखिए इस तरह से निकाल लिया है। और इसके बाद देखिए मेरा ये ग्राफ यहाँ से यहाँ आ रहा, तो हम इस तरह से देखिए यहाँ पे मेरा ये धागा ऊपर है और यहाँ भी ऊपर है, तो हमें इसके नीचे से निकाल के लेके आना है और फिर यहाँ से इसके ऊपर आएंगे और फिर यहाँ से यहाँ पे आएंगे, देखिए इस तरह से, और फिर यहाँ से यहाँ आएंगे तो यहाँ पे इसके नीचे से आना है और फिर यहाँ से यहाँ आएंगे और फिर यहाँ पे इसके नीचे से होते हुए इसके ऊपर से आना है और फिर इस तरह से यहाँ भी देखिए हल्का सा कपड़ा पकड़ लेना है हमें और इसके बाद इसके नीचे से होते हुए हमें इसके ऊपर से और फिर यहाँ इसके नीचे से होते हुए अब हमें यहाँ पे इस ग्राफ से थोड़ा सा आगे इस तरह से करने के बाद हमें अपने सुई को इस नीचे निकाल लेना है। और देखिए ये बनने के बाद कुछ इस तरह से लगेगा। अब मेरा यहाँ पे तीसरा स्टेप स्टार्ट होगा, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे जो ये मेरा कॉर्नर है देखिए इस तरह से इस क्रॉस में मैंने अपने सुई को इस तरह से निकाल लिया है और इसे निकालने के बाद मैंने इस क्रॉस में जो नीचे वाला धागा था इसे मैंने अपने सुई पे उठा लिया है और इसके बाद इस छोटे वाले क्रॉस में आएंगे और यहाँ भी जो नीचे वाला धागा है उसे हमें अपने सुई पे उठा लेना है इस तरह से। और फिर देखिए इस तरह से यहाँ पे जो पहला वाला धागा है इसे हम अपने सुई पे उठा लेंगे और फिर यहाँ से यहाँ आएंगे और इसके बाद हमें इस बड़े वाले क्रॉस में आना है। तो जब हम इस बड़े वाले क्रॉस में आएंगे तो जो नीचे वाला धागा है इसे हम अपने सुई पे उठा लेंगे और इसके बाद हमें यहाँ पे ये जो छोटा वाला क्रॉस है यहाँ आएंगे तो यहाँ पे भी जो छोट नीचे वाला धागा है देखिए इस तरह से इसे हमें अपने सुई पे उठाना है। जो ऊपर में धागा है उसे हमें नहीं उठाना है, जो नीचे धागा होगा उसे ही अपने सुई पे उठाना है। देखिए इस तरह से फिर मैंने यहाँ पहले वाला धागा उठा लिया, फिर अब इस बड़े वाले क्रॉस में आएंगे तो इस तरह से मैंने इस धागे को उठा लिया और इसके बाद देखिए इस तरह से इस छोटे वाले क्रॉस में जो नीचे में धागा उसे हम अपने सुई पे उठाते हुए और ये जो पहले से धागा था उसे भी हम अपने सुई पे उठा लेंगे। फिर यहाँ से देखिए हम यहाँ आएंगे और इस तरह से छोटे वाले क्रॉस का नीचे वाला धागा उठाएंगे, फिर इस तरह से और फिर यहाँ से जो पहले वाला नीचे में धागा उसे उठाएंगे। अब देखिए यहाँ से अब हम यहाँ पे इस तरह से, मतलब यहाँ से हमें सेमी सर्कल बनाते हुए देखिए इस तरह से हम यहाँ पे आएंगे और फिर इस छोटे वाले क्रॉस में आएंगे और फिर इस तरह से यहाँ पे जो पहला वाला धागा है उसे हम अपने सुई पे उठाना है। फिर यहाँ इस क्रॉस में आएंगे। इस क्रॉस में आने के बाद देखिए फिर से हमें एक इस क्रॉस में आना है क्योंकि यहाँ पे छोटा क्रॉस नहीं है, तो फिर से हम इस क्रॉस में आएंगे और फिर इसी तरह से देखिए यहाँ पे छोटा वाला क्रॉस बना हुआ है, तो इस क्रॉस के बीच से हमें देखिए इस तरह से हमें अपने सुई को निकाल लेना है और फिर यहाँ से हम यहाँ आएंगे और फिर यहाँ इस क्रॉस में आएंगे। तो जब इस क्रॉस में आएंगे तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे तीन छोटे-छोटे क्रॉस बने हुए, तो हमें इसी तरह से एक एक क्रॉस के बीच से अपने सुई को इस तरह से निकाल लेना। देखिए मैंने यहाँ पहले क्रॉस से अपने सुई को निकाला, फिर इस तरह से मैंने ये पहला वाला धागा उठा लिया, फिर यहाँ नेक्स्ट दूसरे क्रॉस में आएंगे तो यहाँ पे भी जो नीचे वाला धागा उसे हमें अपने सुई पे उठाना है और फिर इस तरह से जो ये पहला वाला धागा है उसे हमें अपने सुई पे उठा लेना है और फिर यहाँ से अब हम यहाँ आएंगे। देखिए इस तरह से, और इसी तरह से देखिए यहाँ जो मेरा नीचे वाला धागा है देखिए इस तरह से इसे हमें अपने सुई पे उठाना है। अब आप देखिएगा कि यहाँ पे चार धागा हो गया, तो जब चार धागा हो जाए तो इस तरह से आपको अल्टरनेट करना है, यानी पहला वाला धागा आप सुई पे उठाएंगे और दूसरा छोड़ दीजिए और जो ये तीसरा धागा आपको नीचे दिख रहा होगा इसे भी हम सुई की सहायता से अपने सुई पे उठा लेंगे और फिर अब हमें यहाँ से यहाँ आना है, तो यहाँ पे भी जो पहला वाला धागा है उसे हम अपने सुई पे उठा लेंगे और इस तरह से इस क्रॉस के बीच से अपने सुई को निकाल लेना है। और फिर यहाँ भी चार धागा हुआ तो इसे भी अल्टरनेट करना है, पहला उठाना, दूसरा छोड़ना और तीसरे को हम अपने सुई पे इस तरह से देखिए उठा लेंगे। अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे और यहाँ से अब इस क्रॉस में आएंगे और फिर अब हम छोटे क्रॉस में आएंगे, मतलब एक बार बड़ा क्रॉस में अपने सुई को निकालना है और फिर दूसरी बार में छोटे क्रॉस से निकालना है। फिर पहला वाला धागा उठाएंगे और फिर अब इस क्रॉस में आएंगे और इसी को, इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हमें अपने डिज़ाइन को आगे तक बना लेना है। फिर मैं आपके बत-, बताऊंगी कि हमें आगे क्या करना है। तो मैंने इसी स्टेप को फॉलो करते हुए यहाँ तक बना लिया है। अब देखिए मैंने अपने धागे को यहाँ पे निकाला है इस तरह से, इसे भी अपने सुई पे उठा लेंगे और फिर यहाँ से इस तरह से हम यहाँ पे आएंगे
बड़े वाले क्रॉस में आने के बाद ये जो छोटा क्रॉस है यहाँ पे आएंगे। यहाँ भी इसी तरह से नीचे वाले धागे के बीच से हमें अपने सुई को निकाल लेना है। और फिर यहाँ पे मेरा चार धागा हो गया, तो इसी तरह से हम अल्टरनेट कर लेंगे। पहला उठाएंगे, दूसरा छोड़ेंगे, तीसरे को हमें अपने सुई पे उठा लेना है। और इसके बाद अब हम यहाँ पे आएंगे, तो यहाँ भी इसी तरह से हमें अल्टरनेट करना है। देखिए इस तरह से, और फिर इस तरह से पहला वाला धागा उठा के फिर छोटे वाले क्रॉस में आएंगे। यहाँ तीन क्रॉस छोटे-छोटे बने हैं, तो हमें एक-एक क्रॉस करके बनाना है। देखिए मैं इसी तरह से दूसरे क्रॉस में आ गई हूँ। यहाँ मैंने पहले वाला धागा उठा लिया, फिर इस तरह से तीसरे वाले क्रॉस में आ जाऊंगी। जो छोटा सा क्रॉस बना है नीचे वाले धागे से हमें अपने सुई को निकालना है। और देखिए यहाँ भी अब चार धागा हो गया, तो जब इस तरह से चार धागा हो जाए तो हमें फिर से अल्टरनेट करना है। पहला उठाएंगे, दूसरा छोड़ेंगे और तीसरे को इस तरह से हमें अपने सुई पे ले लेना है। और यहाँ पे नीचे ठीक इसी जगह पे हमें सुई को नीचे निकाल लेना है। अब आप देख रहे होंगे कि साइड में तो बन गया लेकिन बीच में अभी भी खाली है। तो अब हमें करना क्या है, तो जो मैंने यहाँ नीचे में सुई निकाली थी उसे ठीक इस जगह पे देखिए, यहाँ पे मेरा जो तीसरा वाला ब्लॉक है वहाँ पे मैंने इस तरह से अपने सुई को निकाल लिया है। और उसके बाद देखिए इस तरह से देखिए ये जो नीचे वाला धागा है इसे मैंने सुई पे उठा लिया है। और इस तरह से फिर अब हम इस क्रॉस में आएंगे और जब इस क्रॉस में आएंगे तो इसके बाद हमें इस छोटे वाले क्रॉस में आना है और इसके बाद अब हमें यहाँ आना है। देखिए इस तरह से, और इसी तरह से देखिए बड़ा वाला क्रॉस, फिर एक क्रॉस और फिर छोटा क्रॉस। इसी तरह से जैसे जैसे मेरा ये क्रॉस जा रहा है वैसे वैसे हमें सेमी सर्कल बनाते हुए अपने डिज़ाइन को बना लेना। देखिए इस तरह से यहाँ पे, फिर यहाँ से देखिए अब हम यहाँ पे आएंगे। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ तीन धागा, तो मैंने इस दोनों धागों को अपने सुई पे उठा लिया क्योंकि यहाँ पे अभी एक बीच से जाना है। देखिए फिर यहाँ से अब यहाँ आएंगे इस तरह से, और इस तरह से फिर हम यहाँ पे आएंगे। और देखिए यहाँ पे मेरा अब चार धागा बन गया। जब चार धागा हो जाए तो इसी तरह से हम अल्टरनेट कर लेंगे जैसा कि मैंने पहले बताया था। एक उठाएंगे, दूसरा छोड़ेंगे और तीसरे को अपने सुई पे ले लेना है। यहाँ भी चार धागा हुआ तो यहाँ भी अल्टरनेट करेंगे।
देखिए इस तरह से। और फिर अब हम यहाँ से इस तरह से पहला वाला धागा उठाएंगे और यहाँ पे देखिए अभी तीन ही धागा हुआ है, यानी कि अभी इसे एक बार और यहाँ इस क्रॉस में से हमें निकाल लेना है। देखिए ये जो यहाँ नीचे वाला धागा है उसके बीच से मैंने इस तरह से अपने सुई को निकाल लिया है। <coughs> अब यहाँ भी चार धागा हो गया, तो इसी तरह से हमें अल्टरनेट कर लेना है। जब भी चार धागा हो जाए तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि वहाँ पे आपको अल्टरनेट करना है, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे। अब देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे सुई निकाला था, ठीक इसी जगह में फिर से सुई को इस तरह से नीचे कर लेना। अब आपको देखिए, अब आपको अपने सुई को यहाँ पे निकालना है। देखिए इस तरह से यहाँ पे हम अब निकालेंगे। यहाँ पे निकालने के बाद भी सेम वही प्रोसेस करना है जो इस मैंने अभी किया था। देखिए इस तरह से जब ये चार धागा है, यहाँ पे देखिए ये चार धागा है, तो इस तरह से हम अल्टरनेट करेंगे और फिर अब हम यहाँ पे आ जाएंगे इस तरह से। देखिए तो यहाँ भी इसी तरह से इस क्रॉस के बीच से, जो जो छोटा क्रॉस के बीच से हम अभी तक नहीं निकला है उन सब क्रॉस के बीच से हमें निकालना है। देखिए इस तरह से फिर यहाँ पे भी चार धागा हो गया। तो इस तरह से देखिए हमें अल्टरनेट करते हुए फिर यहाँ भी अल्टरनेट करेंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से, और फिर अब हम यहाँ पे आ जाएंगे, बड़ा क्रॉस से निकालेंगे। फिर यहाँ बड़ा क्रॉस से निकालने के बाद इस छोटे क्रॉस में इस तरह से मैंने अपने सुई को निकाल लिया है। और फिर अब यहाँ पे इस तरह से, और फिर यहाँ पे आएंगे तो इन दोनों धागे को हमें अपने सुई पे इस तरह से उठा लेना है। और फिर अब हम यहाँ से यहाँ आएंगे।
इस तरह से। और फिर यहाँ चार धागा हो गया। तो देखिए जब चार धागा हो जाए तो इस तरह से हमें यहाँ पे अपने धागे को अल्टरनेट कर लेना है। और इसके बाद ठीक इसी जगह जहाँ मैंने सुई को निकाला था हमें इस तरह से नीचे कर लेना है। अब देखिए मेरा ये वाला हिस्सा कंप्लीट हो चुका है। अब हम यहाँ पर आएंगे। देखिए इस तरह से मैंने अपने सुई को अब यहाँ पे निकाल लिया। देखिए इस तरह से यहाँ पे आपको अपने सुई को वहीं पे निकालना है। बस इस बात का ध्यान देना है कि जो आपका ये धागा है ना, ये नीचे होना चाहिए। अगर हम यहाँ से जाएंगे तो मेरा ये डिज़ाइन गलत हो जाएगा। तो अब हमें यहाँ से आना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मेरा ये धागा नीचे है। बस इसी बात का ध्यान देते हुए जो मैंने बताया था बस इसी तरीके से हमें इसे भर लेना है, जैसा कि मैंने यहाँ पे बनाया है।
देखिए मैंने इसी तरह से एक एक करके सारे स्क्वायर को भर दिया है। अब देखिए मेरा यहाँ पे ये डिज़ाइन कंप्लीट है। तो इस तरह से मैं अपने सुई को यहाँ पे नीचे कर कर गांठ लगा लूँगी। देखिए ये मेरा डिज़ाइन बनने के बाद कुछ ऐसा लग रहा है। आप अपने अनुसार इसे लंबाई और चौड़ाई बढ़ा सकते हैं जैसा आपको इसका इस्तेमाल करना है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे ज़रूर शेयर करें।